क्या आप अपना स्वयं का स्वरोजगार स्थापित करना चाहते हैं और आपके पास पूंजी नहीं है? आपकी इस समस्या के समाधान के लिए Udyog dhandha by Alok Singh लेकर आया है Sant Ravidas swarojgar Yojana, जिसमें आपकी सारी समस्याओं का हल होगा, जिसमें आप पाएंगे 50 लाख रुपए की वित्तीय सहायता। साथियों नमस्कार, मेरा नाम Alok Singh है। आप सबका आपके मनपसंद यूट्यूब चैनल Udyog dhandha by Alok Singh में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की जानकारी आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। इस स्वरोजगार योजना के माध्यम से आप कम ब्याज पर 50 लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्राप्त करेंगे। तो चलिए Sant Ravidas swarojgar Yojana को विस्तार से समझते हैं, लेकिन एक गुजारिश, एक निवेदन, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और दोस्तों को भी शेयर करें। आपको बता दें कि एक आकर्षक ऑफर लेकर आ रहा हूं अपने सदस्यों के लिए। आप हमारे सदस्य हैं, आपके लिए एक ऑफर है, आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा यदि आप नए हैं। तो चलिए विस्तार से जानकारी लेते हैं और सफल उद्यमी बनते हैं। एक ओर तो हमारा मध्य प्रदेश कृषि क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर रहा है, जो हमारे लिए बड़े ही गर्व की बात है। वहीं दूसरी ओर मध्य प्रदेश में बेरोजगारी एक बहुत बड़ी समस्या है। बेरोजगारी को दूर करने के लिए आप जानते हैं कि स्वरोजगार एक बहुत अच्छा विकल्प है। बेरोजगारी को दूर किया जा सकता है स्वरोजगार के माध्यम से। प्रदेश सरकार ने उद्यमशील युवाओं को अपने स्वयं के स्वरोजगार स्थापित करने के लिए, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए पूंजी उपलब्ध कराने का काम शुरू किया है और नई योजना को प्रारंभ किया है, जिसका नाम है Sant Ravidas swarojgar Yojana. इस योजना के माध्यम से अगर आप उद्यमशील हैं, अपना स्वयं का रोजगार स्थापित करना चाह रहे हैं, नवीन उद्यम स्थापित करना चाह रहे हैं, तो आप कम ब्याज पर 50 लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता लेकर अपने बिजनेस को संचालित कर सकते हैं। इस योजना के उद्देश्य की बात करूं तो प्रदेश सरकार का मुख्य उद्देश्य है कि हमारे प्रदेश में अनुसूचित जाति के वर्गों को आर्थिक रूप से सशक्त और मजबूत करना, अधिक से अधिक उद्यम स्थापित कराने के लिए प्रेरित करना, क्योंकि आप सब जानते हैं कि हमारे जो उद्यमी हैं उनके अंदर उद्यम संचालित करने के और सफल उद्यमी बनने के भरपूर गुण हैं, लेकिन पूंजी का अभाव है। तो इस पूंजी के अभाव को दूर करने का पूरा प्रयास मध्य प्रदेश सरकार की इस योजना के माध्यम से किया गया है, जिसका नाम है Sant Ravidas swarojgar Yojana. चलिए अब चर्चा करते हैं कि इस योजना के लिए पात्रता क्या है, कौन व्यक्ति पात्र है। तो नंबर एक है, इस योजना के माध्यम से आप प्रदेश के अंदर अपने उद्यम को स्थापित करेंगे। नंबर दूसरा, आवेदक की आयु 18 से 45 वर्ष होनी चाहिए। नंबर तीसरा, मध्य प्रदेश के मूल निवासी हो। नंबर चौथा, आप अनुसूचित जाति वर्ग के हों। नंबर पांचवा, किसी भी राष्ट्रीयकृत बैंक, वित्तीय संस्थान, सहकारी संस्था के आप डिफॉल्टर न हो। यदि आपने लोन लिया है, चुकता नहीं किया है तो आप डिफॉल्टर हो गए होंगे। यदि नंबर छठवां है, यदि आवेदक शासकीय उद्यमी स्वरोजगार योजना के अंतर्गत कोई सहायता ले रहे हैं तो आप इस योजना के पात्र नहीं होंगे। नंबर सातवां है, सिर्फ एक ही बार आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। हमने अभी आपसे पात्रता की बात किया कि कौन व्यक्ति पात्र है। अगर आप पात्र हैं तो आप आवेदन करते हैं, लेकिन आपके मन में ये जरूर आता है कि वित्तीय सहायता हमें कितना मिल रहा है। तो हम बता दें कि उद्यम के तीन क्षेत्र होते हैं, एक है उद्योग, दूसरा है व्यवसाय, तीसरा है सेवा। तो हम तीन अलग-अलग क्षेत्रों के बारे में हम बात करते हैं। तो नंबर एक है उद्योग। उद्योग क्षेत्र में हमारा निर्माण आता है। इसके अंतर्गत आप एक लाख रुपए से लेकर पचास लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता ले सकते हैं। नंबर दूसरे विकल्प में मैं रख रहा हूं आपके उद्योग और सेवा। शासन संत रविदास स्वरोजगार योजना के माध्यम से आपको अगर कोई व्यवसाय का प्रारंभ कर रहे हैं कार्य, या आप सेवा क्षेत्र का प्रारंभ कर रहे हैं तो एक लाख रुपए से लेकर पच्चीस लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता आप ले सकते हैं। अब ये वित्तीय सहायता कैसे, आप जो प्रोजेक्ट बनाएंगे, जो आपको लगता है कि अपने बिजनेस में हमें इतना पैसे की ज़रूरत है, उस हिसाब से आपका प्रोजेक्ट होगा। प्रोजेक्ट के हिसाब से आपको वित्तीय सहायता दी जाती है। आपने वित्तीय सहायता तो प्राप्त कर लिया, अब बारी है आपके अनुदान की। तो अनुदान का पिटारा अभी खुलना बाकी है। तो आपको बता दें कि शासकीय योजनाओं में अनुदान बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है। अनुदान हम दो तरह का करते हैं। नंबर एक है आपका ब्याज अनुदान और दूसरा है आपका मार्जिन मनी अनुदान। तो सर्वप्रथम हम ब्याज अनुदान की बात करते हैं। तो इस योजना के माध्यम से जो आपका प्रोजेक्ट लगता है, बैंक द्वारा जो स्वीकृति होता है टर्म लोन और वर्किंग कैपिटल का, तो प्रतिवर्ष पाँच प्रतिशत की दर से सात वर्ष तक अनुदान दिया जाता है। लेकिन शर्त यह है कि आपका ऋण का भुगतान नियमित रूप से होना चाहिए। नंबर दूसरा है आपका मार्जिन मनी अनुदान। तो मार्जिन मनी अनुदान के बारे में मैं आपको बता दूं कि शासन द्वारा, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा मार्जिन मनी अनुदान का प्रावधान नहीं रखा गया है। मार्जिन मनी आपको जमा करना पड़ेगा। तो मार्जिन मनी कुल परियोजना लागत का बीस प्रतिशत आपको देना होता है न्यूनतम। हो सकता है कि बैंक आपसे इससे ज़्यादा की डिमांड आपसे कर सकती है, तो आप देख लीजिएगा, मार्जिन मनी आपको जमा करनी है। चलिए अब चर्चा करते हैं कि आवेदन करने के लिए आपके पास कौन-कौन से महत्वपूर्ण दस्तावेज होना चाहिए। तो नंबर एक, आपके पास निवास प्रमाण पत्र, नंबर दूसरा जात प्रमाण पत्र, नंबर तीसरा आधार कार्ड, नंबर चौथा आय प्रमाण पत्र, नंबर पांचवा आयु प्रमाण पत्र, नंबर छठवां प्रोजेक्ट रिपोर्ट, नंबर सातवां कोटेशन, नंबर आठवां किराया नंबर, नंबर नौवां बैंक का पासबुक और नंबर दसवां है पासपोर्ट साइज की फोटो। ये सारे आपके पास दस्तावेज होने चाहिए। इन दस्तावेजों के आधार पर आप आवेदन करते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं कि संत रविदास स्वरोजगार योजना का आपको आवेदन करना कैसे है। आवेदन करने के लिए आपको समग्र M P online dot G O V dot in के पोर्टल पर लॉगिन करना है। मध्य प्रदेश राज्य सहकारी अनुसूचित जाति वित्त विकास निगम की साइट में आप जाकर आवेदन को भरते हैं। अधिक जानकारी तथा आधिकारिक जानकारी के लिए आप अपने जिले के मध्य प्रदेश राज्य सहकारी अनुसूचित जाति वित्त विकास निगम में आपको संपर्क करना है और पूरी जानकारी लेनी है। आशा करता हूं कि आपको आज की दी हुई जानकारी बड़ी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो दिल खोल के लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और दोस्तों तक भी पहुंचाएं।
अधिक से अधिक लोग इस योजना का लाभ ले पाए। हमारे अनुसूचित जाति के युवा इस योजना का लाभ लें, यही मेरी मंशा है। धन्यवाद, नमस्कार।